हाय फ्रेंड्स, तो आज हम आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेकर आए हैं। वैसे गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है तो गर्मी के मौसम में पन्ना बनाना तो बनता ही है। तो आज हम बिना मिक्सर के घर पर बहुत ही आसान तरीके से बताएँगे पन्ना कैसे बनता है। तो आइए बिना देर किए हुए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। aam ka panna banane के लिए सबसे पहले हमें एक बर्तन ले लेना है। बर्तन को हमें स्टोव पर रख कर लगभग दो गिलास के बराबर पानी ऐड कर देना है। मीडियम फ्लेम पर हमें पानी को गर्म होने देना है। तब तक हम आम को ले लेते हैं। आम को लेकर हमें अच्छी तरह से धुलकर साफ़ कर लेना है। इसके बाद स्टोव पर चढ़ाए हुए बर्तन में हमें आम को डाल देना है। इस तरह से हम आम को ऐड करके मीडियम टू लो फ्लेम करते हुए थोड़ी देर तक हम इसे उबाल लेंगे। इस पर हम ढक्कन लगाकर लगभग 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। 10 मिनट हो चुके हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ये 90 परसेंट तक पक चुका है। अब इस पर ढक्कन लगाकर छोड़ देंगे। अब फाइनली एक बर्तन में हमें इसे निकाल लेना है। हमें तुरंत पन्ना बनाना है, इसलिए हम तुरंत इसके छिलके को उतार लेते हैं। अगर आपको बाद में बनाना हो तो आप इसे फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। अब इसमें हमें ठंडा पानी ऐड कर देना है। बिल्कुल ठंडा पानी ऐड करेंगे। इस तरह से हल्के हाथों से हमें हल्का हल्का इसे मसल देना है ताकि छिलके से सारे आम के गुद्दे बाहर निकल जाएं। यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से निकल जाते हैं। गर्मियों के मौसम में aam ka panna ज़रूर बनाकर पीना चाहिए। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, इससे लू भी नहीं लगते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं सारा आम का गुद्दा निकल गया है। आप चाहें तो इसी तरह से बना लें, नहीं तो इसे एक बर्तन में हमें ट्रांसफ़र कर लेना है। अब एक छन्नी ले लेते हैं, चाहे आपके पास छोटी साइज़ की हो या बड़ी साइज़ की, जो भी छन्नी आपके पास है उससे आप छान लें। ये बहुत आसान तरीके से छन जाते हैं। अगर आपकी छन्नी में थोड़ा बहुत बचा हुआ है तो उसे हल्के हाथों से आप रगड़ दें। इस तरह से हल्के हाथों से रगड़ देने से बचे हुए भाग भी निकल जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल थोड़ा सा पार्ट बचा हुआ है, जो बड़े-बड़े पार्ट हैं। अब इसे निकाल कर हम फेंक देते हैं। अब इसमें हम और भी सामग्री को ऐड करेंगे। यहाँ पर हम आधे चम्मच से थोड़ा सा अधिक मिश्री ऐड कर रहे हैं। एक छोटे चम्मच के बराबर जीरा पाउडर ऐड कर देना है। यहाँ पर हम हल्का सा भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड कर रहे हैं। आप भी जीरे को भून कर उसका पाउडर बना लें। अब इसी स्टेप पर हमें काला नमक ऐड कर देना है। स्वाद के अनुसार हम काला नमक ऐड कर देंगे। अगर आपके पास काला नमक नहीं है तो सेंधा नमक भी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो जो भी नमक खाने में इस्तेमाल करते हैं उसे ऐड कर दें। अब इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है, इस तरह से मिला देना है ताकि मिश्री अच्छी तरह से घुल जाए। अगर आपको मिश्री नहीं ऐड करना है तो ना ऐड करें। मिश्री ऐड करने से बच्चे भी पन्ना को अच्छी तरह से पी लेते हैं। इसे साइड करते हैं।
इसके बाद इसी स्टेप पर हमें पुदीने की चटनी को ऐड करना है। यहाँ पर हमने पुदीने की चटनी बनाई है, इसे ऐड कर देंगे। इस तरह से एक एक चम्मच हमें ऐड कर देने के बाद ऊपर से हम बनाए हुए पन्ने को ऐड करेंगे। अब फाइनली पन्ना बनकर रेडी हो गया है। इसी तरह से घर पर बिना किसी झंझट के आप आसान तरीके से पन्ना बना सकते हैं। गर्मियों के मौसम में इसे आप ज़रूर बनाकर पिएं। इसी स्टेप पर ऊपर से हमें आइस क्यूब ऐड कर देना है, नहीं तो आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं, ठंडा होने के बाद पिएं। अब मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।